एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक किसान रामलाल अपनी पत्नी सीता और बेटे मोहन के साथ रहता था। रामलाल की उम्र काफी हो चली थी, लेकिन वह बेहद मेहनती और ईमानदार व्यक्ति था। उसने अपने जीवन भर की कमाई से एक छोटी सी जमीन खरीदी थी, जिस पर वह खेती करता था। वह जमीन उसकी सबसे बड़ी संपत्ति थी, जिसे वह अपनी पीढ़ियों के लिए संजोकर रखना चाहता था। मोहन रामलाल और सीता का इकलौता बेटा था। उसे बचपन से ही अपने माता पिता का असीम प्यार मिला था। वह पढ़ाई में तेज और अन्य बच्चों के मुकाबले चतुर था, लेकिन जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ी, वह स्वार्थी और लालची बनता गए। उसे हमेशा लगता था कि उसके पिता की संपत्ति उसके जीवन को आरामदायक बना सकती है और वह बिना मेहनत किए ही सारे सुख प्राप्त कर सकता है। रामलाल और सीता ने कभी सोचा नहीं था कि उनके बेटे में इस प्रकार का लालच जन्म ले गए। वे दोनों बेटे को अपनी आंखों का तारा मानते थे, लेकिन उन्हें यह एहसास नहीं था कि मोहन के दिल में संपत्ति को लेकर लालच पैदा हो चुका है। मोहन शहर में नौकरी करने लगा। जब वह शहर में गया तो वहां की चमक दमक और सुख सुविधाओं ने उसके मन को और भी अधिक लालची बना दिए। वह शहर के अमीर लोगों को देखता और सोचता कि कैसे वह भी जल्द से जल्द अमीर बन सकता है। उसकी नज़र अब अपनी पिता की जमीन और घर पर थी। वह सोचने लगा कि यदि उसके पिता की जमीन बिक जाए तो उसे अच्छे खासे पैसे मिल सकते हैं, जिनसे वह शहर में बड़ी गाड़ी खरीद सकता है, महंगा घर ले सकता है और अमीरों की तरह जी सकता है। एक दिन मोहन जब गांव लौटा तो उसने अपने पिता से कहा, बाबा, यह जमीन बेच दो। यहाँ खेती करने से क्या मिलेगा? न पैसा, न कोई सुविधा। अगर हम इस जमीन को बेच दें तो हमें अच्छा पैसा मिलेगा। मैं शहर में एक बड़ा बिजनेस शुरू कर लूंगा और हम आराम से रह सकते हैं। रामलाल ने यह सुनकर कहा, बेटा, यह जमीन हमारे पूर्वजों की धरोहर है। इस जमीन से हमारा जीवन चलता है। इसे बेचना सही नहीं होगा। मेहनत से ही सफलता मिलती है। मोहन को यह बात बिल्कुल समझ नहीं आई। वह लालच के अंधेरे में खो चुका था। वह बार बार अपने पिता से जमीन बेचने की बात करता रहा, लेकिन रामलाल हर बार मना कर देते थे। कुछ महीनों बाद मोहन को यह समझ में आ गया कि उसके पिता इस जमीन को कभी नहीं बेचेंगे। उसने अपने मन में एक चालाक योजना बनाई। एक दिन वह रामलाल के पास जाकर मीठे शब्दों में बोला, बाबा, मैं समझ गया हूं कि आप यह जमीन नहीं बेचना चाहते। मैं भी अब आपकी बात मानता हूँ, लेकिन मुझे एक काम के लिए कुछ पैसों की जरूरत है। क्या आप जमीन के कुछ कागजात मुझे दे सकते हैं ताकि मैं उन कागजात को बैंक में दिखाकर लोन ले सकूं? यह लोन सिर्फ कुछ समय के लिए होगा, बाद में मैं इसे चुका दूंगा। रामलाल अपने बेटे पर विश्वास करता था, इसलिए उसने बिना सोचे समझे जमीन के कागजात मोहन को दे दिए। मोहन के मन में कुछ और ही चल रहा था।
उसने उन कागजातों को लेकर जमीन को बेचने के लिए एक अमीर व्यापारी से सौदा कर लिए। व्यापारी ने उसे अच्छी कीमत दी और मोहन ने बिना अपने माता-पिता को बताए जमीन बेच दी। अब मोहन के पास खूब सारे पैसे थे। उसने तुरंत शहर जाकर एक बड़ा घर खरीद लिया और महंगी गाड़ी भी। उसे अब यह एहसास हुआ कि वह अपनी योजना में सफल हो गया है। उसने अपने माता-पिता को बताया कि वह अब शहर में रहेगा और कभी-कभार ही गांव आएगा। रामलाल और सीता को तब तक मोहन की धोखाधड़ी का पता नहीं चला जब तक व्यापारी उनके पास आकर उनकी जमीन पर अधिकार जताने नहीं आए। रामलाल को यह सुनकर एक बड़ा झटका लगे। उन्हें समझ में नहीं आया कि उनका बेटा कैसे इतना लालची और धोखेबाज हो सकता है। उनकी जमीन छिन चुकी थी और अब उनके पास कोई साधन नहीं था। गांव के लोग यह जानकर रामलाल से सहानुभूति जताने लगे, लेकिन कोई भी कुछ कर नहीं सकता था। व्यापारी ने कानूनी तौर पर जमीन खरीदी थी और अब वह जमीन का मालिक था। रामलाल और सीता टूट चुके थे। उनका बेटा, जिसे उन्होंने प्यार से पाला था, उनके जीवन की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुका था। मोहन को इन सब बातों की कोई परवाह नहीं थी। वह शहर में अपने नए घर और जीवन का आनंद ले रहा था, लेकिन समय के साथ उसका लालच और बढ़ता गए। उसने जो पैसा कमाया था वह जल्द ही फिजूल खर्ची में खत्म हो गए। उसके द्वारा लिया गया लोन भी बढ़ता गया और वह आर्थिक तंगी में फंस गए। उसके दोस्त और साथ देने वाले लोग भी धीरे धीरे उससे दूर हो गए, क्योंकि वह उन्हें फायदा नहीं पहुंचा पा रहा था। अब मोहन को अपनी गलती का एहसास हुआ। वह शहर में अकेला और कर्ज में डूबा हुआ था। उसके पास अब वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं बचा था। उसने अपने माता-पिता से धोखा किया था और अब वही धोखा उसके सामने था। मोहन ने एक दिन हिम्मत जुटाई और गांव लौट आए। वह अपने माता-पिता के सामने जाकर रोने लगा और माफी मांगने लगा। बाबा, माँ, मुझे माफ कर दो। मैं लालच के अंधेरे में था। मैंने आप दोनों के साथ जो किया वह गलत था। अब मैं अपनी गलती का एहसास कर चुका हूँ। कृपया मुझे माफ कर दो। रामलाल और सीता अपने बेटे की हालत देखकर भावुक हो गए, लेकिन उन्होंने यह भी महसूस किया कि मोहन को अपनी करनी का फल मिल चुका है। रामलाल ने भारी मन से कहा, बेटा, हम तुम्हें माफ कर सकते हैं, लेकिन जो नुकसान हो चुका है उसे हम वापस नहीं ला सकते। लालच हमेशा बुरा ही होता है। यदि तुमने समय रहते यह समझा होता तो आज यह दिन नहीं देखना पड़ता। मोहन ने कसम खाई कि वह अब अपनी गलतियों से सीखेगा और मेहनत से जीवन जिएगा। उसने ठान लिया कि वह अब ईमानदारी से काम करेगा और अपने माता-पिता की सेवा करेगा। गांव में वह फिर से अपनी पुरानी जिंदगी शुरू करने लगा, लेकिन यह समझते हुए कि लालच के कारण उसे क्या खोना पड़ा।
यह कहानी हमें यह सिखाती है कि लालच का अंत हमेशा बुरा होता है। जो लोग सिर्फ धन और संपत्ति के पीछे भागते हैं, वे अपने जीवन के सबसे कीमती रिश्तों को खो देते हैं। मोहन ने अपने लालच के कारण अपने माता-पिता का विश्वास खो दिया और अंत में उसे पछताना पड़ा। जीवन में संतोष और मेहनत से ही सच्ची खुशी मिलती है और यही सबसे बड़ा सबक है।